गुड इवनिंग दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल AMU CLASSES के टीजीटी पीजीटी कला टेस्ट सीरीज महामैराथन रात के आठ बजे के आज के श्रृंखला में। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करने से पहले बस यही कहूँगा कि वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कर दीजिएगा, फेसबुक पेज को फॉलो कर लीजिएगा क्योंकि पाँच तारीख से हम लोग लाइव आएंगे रात में नौ बजे। टेस्ट लिया जाएगा, टेस्ट सीरीज चलेगी हमारी। उसमें हम लोग देखेंगे कि हमने जितना पीछे पढ़ा है उसमें कितना हमने अभी तक इंस्टॉल करके अपने पास रखा है। और चैनल पर पहली मर्तबा है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल के आइकन के साथ, ताकि नोटिफिकेशन अपडेट होता रहे। चलिए स्क्रीन पे आपके पहला प्रश्न है जो हमसे पूछ रहा है, जान देवराज किस रूप में जाने जाते हैं? जान देवराज वो कौन से रूप में जाने जाते हैं, विख्यात हैं या प्रसिद्ध हैं, जो कहना है कह लीजिए। पहले प्रश्न का है कहना, क्या पेंटिंग के रूप में जाने जाते हैं, म्यूरल के रूप में जाने जाते हैं, इंस्टॉलेशन के रूप में जाने जाते हैं या फिर स्कल्पचर के रूप में जाने जाते हैं? तो चलिए पहला प्रश्न है और मैं चाहता हूं कि आपके कमेंट्स पहला जो है वो खूबसूरत आए और बिल्कुल आंसर सही से शुरुआत हो आपकी, यही कामना करूंगा, यही उम्मीद करूंगा मैं। तो पहला प्रश्न कह रहा है जान देवराज किस रूप में जाने जाते हैं? तो पहले प्रश्न का सही जवाब है स्कल्पचर के रूप में जाने जाते हैं। दूसरा प्रश्न हमारा कह रहा है फ्लेम्ड मोजाइक किस कलाकार की लिखी गई पुस्तक है? फ्लेम्ड मोजाइक ये एक पुस्तक है जिसको इसमें से एक कलाकार ने लिखा है। क्या उनका नाम बी एस अग्रवाल है जिन्होंने इस पुस्तक को लिखा, नेविल तुली ने लिखा, के जी सुब्रमण्यम साहब ने लिखा या सतीश गुजराल साहब ने लिखा? तो डेली आपकी आठ बजे की ये क्लास लगती है और ये इन्फॉर्मेशन उनको दिया जाता है जो नए जुड़ते हैं, उनको पता होना चाहिए रेगुलर क्लास हमारी क्या है। तो डेली रात आठ बजे और पाँच तारीख से हम लोग लाइव आने वाले हैं, तो इसलिए इस नोटिफिकेशन को मैंने फेसबुक पे डाल भी दिया है अपने, और मैं चाहूँगा कि बाकी लोग भी शेयर कर दें। तो फ्लेम्ड मोजाइक ये पुस्तक लिखी आपकी नेविल तुली ने।
आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है, फाववादी कलाकार के रूप में जाने जाते हैं। फाववादी कलाकार के रूप में जाने जाते हैं मातिस, मोने, मुंख या मीरो। ठीक है, तो इसमें से कौन सा पाश्चात्य कलाकार है जो फाववादी कलाकार के रूप में भी जाना जाता है, पहचाना जाता है? यह है हमारा अगला प्रश्न आज के इस महामैराथन की श्रृंखला का। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा हेनरी मातिस। अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है, बिमल दास गुप्त का जन्म हुआ था। बिमल दास गुप्त ये भी एक कलाकार हैं और कलाकार के रूप में जाने और पहचाने जाते हैं, और इनका जन्म जो है वो कौन से सन में हुआ था, ये हमारा प्रश्न है। क्या उन्होंने 1910 में जन्म लिया था, 1912 में लिया था, 1917 में लिया था या 1922 ईस्वी में लिया था? कौन से सन में बिमल दास गुप्ता जी का जन्म हुआ था, ये कहना है प्रश्न का, और इसका सही जवाब है 1917 में। अगला प्रश्न हमारा पूछ रहा है, कॉमिक्स कलाकार, चित्रकार व लेखक। कॉमिक्स कलाकार, चित्रकार और लेखक, इन तीनों चीजों के लिए पहचाने जाने वाले कौन है इसमें से? श्याम शर्मा, प्रकाश महाराणा, भज्जू श्याम या नारायण देवनाथ। कॉमिक्स अगर आपको याद होगा तो नब्बे उब्बे नाइन्टीज़ के दशक में ये जो कार्टून टाइप के कॉमिक्स आते थे, जैसे चाचा चौधरी आपने सुना होगा, चाचा चौधरी, ठीक है, इसी तरह के नए नए कॉमिक्स आते थे जिसको लोग लेते थे और पढ़ा करते थे। मुझे बचपन में याद है, मैं जब पढ़ता था चौथी पाँचवीं क्लास में जब मैं था, तो उस समय कॉमिक्स को जो है किराए पे भी लोग देते थे, दो चार रुपया दे के और दिन भर का ले जाइए और फिर ला के कल पढ़ के दीजिए, ठीक है, इस तरह से था। आपने भी ज़रूर ये ज़िंदगी फेस किया हो, तो उसी कॉमिक्स की बात कर रहा है। वही कॉमिक्स कलाकार, चित्रकार और लेखक के रूप में इसमें से जाने जाते हैं और उनका नाम है नारायण देवनाथ। अगला प्रश्न हमारा देखिए क्या कह रहा है, प्रश्न का कहना है, अरहर का पौधा किस कलाकार का चित्र है? अरहर का पौधा चित्र का टाइटल है, नाम है, और इसको बनाया किसने? नंदलाल बोस ने, सुधीर रंजन खस्तगीर, गगनेंद्र नाथ टैगोर, नारायण श्रीधर बेंद्रे। तो चलिए कमेंट्स का सिलसिला जारी रखिए और एफबी पे हमारे जुड़ना मत भूलिएगा, क्योंकि हम आ रहे हैं पाँच तारीख को लाइव रात के नौ बजे, जिसमें होगा आपके साथ टेस्ट, और आप देखेंगे कि आपने अभी तक मेरे सात सौ प्लस के वीडियो जो पढ़े हैं उसमें कितना आपने अपनी तैयारी अपने जहन में बैठा के रखी है याददाश्त के तौर पे। और इस प्रश्न का सही जवाब है नंदलाल बोस ने बनाया है अरहर का पौधा। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है, निम्न में से किस कलाकार ने मरीचिका ना नामक चित्र की रचना की? मरीचिका ये एक चित्र है और इसकी रचना करने वाले कलाकार कौन है? एम एफ हुसैन, रविंद्रनाथ टैगोर, गगनेंद्रनाथ टैगोर और अवनींद्रनाथ टैगोर। एक बात हमेशा याद रखिएगा कि वीडियो को पूरा वॉच किया करिए, ठीक है। पूरा वॉच करने से ये होता है कि जो मेहनत हम लोग करते हैं या फिर हेल्प से मिले या हम लोग बैठ के जो भी करते हैं उसका पूरा श्रेय आपको मिलना चाहिए, इसलिए मैं कहता हूँ कि पूरा वीडियो देखा करिए। तो मरीचिका नामक चित्र की रचना इसमें से किस कलाकार ने की है, यह हमारा प्रश्न है, और इसको किया था गगनेंद्र नाथ टैगोर ने। अगला प्रश्न हमारा पूछ रहा है, तीसरी श्रेणी का रेल डिब्बा किस पाश्चात्य कलाकार ने बनाया? तीसरी श्रेणी का रेल डब्बा किस पाश्चात्य कलाकार ने बनाया? गुस्ताव कुर्वे, दोमी, एडवर्ड मुंक या फिर रूसो। ठीक है, तो चलिए लाइक जरूर दे दीजिएगा, एक प्यारा सा शेयर कर दीजिएगा अगर आप यहाँ तक पहुँचे हैं और आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो। प्रश्न हमारा है तीसरी श्रेणी का डिब्बा, ये एक कलाकार द्वारा बनाया हुआ चित्र है और वो चित्र जिस पाश्चात्य कलाकार ने बनाया उनका नाम है दोमिया।
आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न हमारा देखिए क्या कह रहा है, कोरोना वायरस पर सबसे पहले चित्र श्रृंखला किसने तैयार की? कोरोना वायरस पर सबसे पहले चित्रों की श्रृंखला किसने तैयार की, यानी कोविड नाइन्टीन, इस पे चित्र श्रृंखला इसमें से किस कलाकार ने तैयार की? मस्तान सिंह ने, मलखान सिंह ने, सुखविंदर सिंह ने, या इनमें से किसी नहीं? वही कोरोना वायरस जो दो साल के अंतराल में बहुत सारे पूरे देश को डिस्टर्ब करके रखा और जिसके वजह से जनजीवन, आर्थिक स्थिति सब कुछ अस्त व्यस्त हो गई थी, उसी पर इसमें से एक चित्रकार ने अपनी श्रृंखला बनाई और उस चित्रकार का नाम है मस्तान सिंह। अगला प्रश्न हमारा पूछ रहा है, मुख संवेदना किस चित्रकार का चित्र है? मुख संवेदना ये जो चित्र है ये मंजू राणा का है, रमेश राणा का है, उमा नाबियार का है, या फिर मंजू प्रसाद का है? तो चलिए, टॉप प्रश्नों की श्रृंखला है आज के इस सुपर मैराथन में, और मैं चाहता हूं कि आपकी परफॉर्मेंस जो है हमेशा की तरह बेस्ट रहे, जैसा कि कल भी था। आपके कमेंट्स अच्छे थे, आपके प्यारे से लाइक अच्छे थे, आपके जो भी कमेंट्स होते हैं, जिस तरह के भी आपके प्रश्न होते हैं या पूछते हैं या कहते हैं, सभी मैं देखता हूं और मुझे बहुत अच्छे लगते हैं कि आप इन सब चीज़ों को ध्यान देते हैं। तो हमारा इस प्रश्न का सही जवाब है मंजू प्रसाद। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है, औजारों से खींची गई रेखा होती है। जो औजार होते हैं उससे जो हम रेखा खींचते हैं वो कोमल होती है, लचीली होती है, कठोर होती है, या इनमें से कोई भी नहीं होती। ठीक है, औजारों से खींची गई रेखा किस तरह की रेखा मानी गई है इस प्रश्न में विकल्प के अनुसार। ठीक है, तो ये जो प्रश्न है इसका सही जवाब होगा कठोर।
अगला प्रश्न हमारा पूछ रहा है, तूफान के तिनके किसकी प्रसिद्ध रचना है? तूफान के तिनके ये रचना है अकबर पद्मशी की या फिर सतीश गुजराल की, तैयब मेहता की या के एच आरा की। तो लग जाइए टीजीटी और पीजीटी की मैराथन श्रृंखला जो आपकी डेली रात आठ बजे चलती है, और एग्ज़ाम का टाइम बहुत जल्द ही आ रहा है नज़दीक। ये महीना या फिर इस महीने का पहला हफ्ता अनाउंसमेंट हो जाएगा आयोग के न्यूज़ के अनुसार। तो ऐसा ना हो कि आप जो है पढ़ना बीच में छोड़ दिए हों और जब आए तब अचानक से आप पढ़ना शुरू करें तो आप सब कुछ गंवा दिए होंगे जो पीछे के पढ़े होंगे। तो मैं चाहूँगा आप अपना डेली रूटीन बदलिएगा मत, सही रहिएगा पढ़ाई में। इसका सही जवाब है सतीश गुजराल का है तूफान के तिनके नामक चित्र रचना। अगला प्रश्न कह रहा है, भू अंचल और उनमें फैली हुई पर्वत श्रृंखलाओं का चित्रण किया। भू अंचल और फैली हुई पर्वत श्रृंखलाओं का चित्रण अर्पिता सिंह ने किया, अपर्णा कौर ने किया, कृष्ण खन्ना ने किया या जया अप्पा स्वामी ने किया। चलिए, सिलसिला आगे बढ़ता हुआ यहाँ तक पहुँचा है। बार बार आपकी नोटिस पिछले एक हफ्ते से चल रही है कि फेसबुक पेज पे लाइव आ रहा है AMU CLASSES की टीम रात के नौ बजे लेके टेस्ट सीरीज। और मैंने आपसे कल पूछा था, एक बार और आज भी पूछ लेता हूँ कि क्या उसमें जो मैं प्रश्न कराऊंगा उसका आंसर मैं आपको दूंगा या फिर मैं आपका आंसर ब्रेक करूंगा और बाद में उसका आंसर की आपको तुरंत पुटअप कर दूंगा, क्या सही रहेगा, हम आपकी राय जानना चाहते हैं। और इस प्रश्न का सही जवाब है जया अप्पा स्वामी ने भू अंचल और उनमें फैली हुई पर्वत श्रृंखलाओं का चित्रण किया। चित्रभूमि विभाजन कितने प्रकार से होता है, हमारा अगला प्रश्न कह रहा है। चित्रभूमि विभाजन प्रकार का होता है कितने? तीन, चार, पाँच या छह प्रकार का। तो चलिए स्पेशल श्रृंखला के आज के मैराथन में मैं चाहता हूं कि आप इस टेस्ट में ज़्यादा से ज़्यादा बेस्ट करें जो ये सीरीज चल रही है इस समय। चित्रभूमि विभाजन कितने प्रकार से होता है हमारा प्रश्न है, और सही जवाब है तीन प्रकार से होता है।
अगला प्रश्न हमारा कह रहा है, भारत के मुद्रण चित्रकार के रूप में जाने जाते हैं। मुद्रण चित्रकार के रूप में हिंदुस्तान के जाने जाते हैं विष्णु चिंचालकर साहब, मनीष पुष्कले साहब, के लक्ष्मा गौड़ या देवयानी कृष्ण। मुद्रण चित्रण कला के रूप में भारत के इनमें से कौन पहचाने जाते हैं? ठीक है, तो मुद्रण चित्रकला के रूप में जाने जाने वाले कलाकार हैं इसमें से के लक्ष्मा गौड़। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है, मत्स्यगंधी किस चित्रकार का चित्र है? मत्स्यगंधी जो चित्र है वो रामगोपाल विजयवर्गीय का चित्र है, राजा रवि वर्मा का चित्र है, कृष्ण खन्ना का चित्र है, या देखिएगा देव नहीं है, देवी प्रसाद राय चौधरी का चित्र है, देवी। ठीक है, इनमें से किस आधुनिक कलाकार का चित्र है? मत्स्यगंधी नामक चित्र का नाम है, टाइटल है। तो चलिए कमेंट्स फटाफट करिए, पूरे शिद्दत के साथ लगे रहिए, लाइक शेयर के साथ, और लापरवाही मत करिएगा क्योंकि लापरवाही अब आखिरी समय में आपके लिए घातक हो जाएगी अगर आप थोड़ा भी ढील हो गए तो। और इसका सही जवाब है राजा रवि वर्मा का चित्र मत्स्यगंधी है। अगला प्रश्न हमारा पूछ रहा है, इनमें से कौन से रंगों का माध्यम पारदर्शी है? पारदर्शी है रंगों का माध्यम। जल रंग का माध्यम पारदर्शी होता है, पेस्टल रंग का, तेल रंग का, या इन सभी रंगों का। इनमें से कौन से रंगों का माध्यम पारदर्शी होता है? यह है हमारा अगला प्रश्न आज के इस वीडियो का। एक बात और बता देता हूँ, हमारे फेसबुक पे जो प्रश्न होंगे टेस्ट के वो आपके होंगे बीस। ये बीस डेली रहेंगे क्योंकि आपने जो पढ़ा है उसको आपको दोहराना है पीछे से, और उसी में अपने कमेंट्स के द्वारा अपने टेस्ट को जांचना है डेली। और ये सीरीज इसलिए अब शुरू की जा रही है क्योंकि इस महीने और अगले महीने को लेकर हमारे पास समय है। अगला महीने का तो मुझे लगता है पहला ही हफ्ता होगा सिर्फ, यानी यही समय हमारे पास बचा है, चाहे उसे चालीस दिन का कहिए या पैंतालीस दिन का। इस पूरे दिन में हम लोग अपने इस टेस्ट को डेली नौ बजे रात को लाइव करेंगे ताकि हमको दोहराने में आसानी हो जाए और यूट्यूब पे इधर से हम लोग पढ़ते रहेंगे। तो इसका सही जवाब है आपका जल रंग।
अगला प्रश्न कह रहा है हमारा, सिखों की पवित्र पुस्तक आदि ग्रंथ का संकलन कौन से सिख गुरु ने किया था? सिखों की एक पवित्र पुस्तक है आदि ग्रंथ, उसका नाम है, और उसका संकलन विमोचन किस सिख गुरु ने किया? गुरु अंगद देव, गुरु रामदास, गुरु अर्जुन देव या गुरु तेग बहादुर। ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये भी अपने आप में, और मैं चाहूँगा कि इसको बहुत केयरफुली आंसर दें आप लोग। तो आदि ग्रंथ का संकलन सिखों के जो पुस्तक है जिसने किया था उनका नाम था गुरु अर्जुन देव। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है, रेखा रंग रूप पोत निम्न में से हिस्सा है। रेखा रंग रूप और पोत ये जो हिस्सा है रस के हैं, कला सिद्धांत के हैं, षडांग के हैं या कला तत्व के हैं। तो चलिए कमेंट्स करते रहिए, लाइक देते रहिए और शेयर देते रहिए मित्रों, क्योंकि ये मौका अगर आपने गंवा दिया तो फिर पता नहीं कब टीजीटी पीजीटी की आएगी। इसको इत्तफाकी कहेंगे कि 21 से बाद से 22 में निकली है। हाँ, थोड़ी सी सीटें कम हैं, लेकिन अगर आप अपनी काबिलियत, अपना गट्स रखते हैं तो आप इसमें सक्सेस ज़रूर होंगे। इसका सही जवाब है कला के तत्वों के। रेखा रंग रूप पोत जो है वो हिस्सा है कला के तत्वों के। अगला प्रश्न कह रहा है, देखिएगा ध्यान से, इंद्रधनुष के सात रंगों में बीच का रंग होता है। इंद्रधनुष के सात रंग है ये आप जानते हैं, लेकिन उस सात रंगों में जो बीच वाला रंग होता है वो कौन सा होता है? जैसे कि इंद्रधनुष बिल्कुल इस तरह से निकल रहा होता है, तो इस तरह से सात हिस्से में जो दिखाई देता है, मान लीजिए एक दो तीन, एक और बना देते हैं एक दो तीन, तीन तीन छः, बीच में एक हिस्सा होता है सबसे सेंटर में। पूछ रहा है जो सेंटर का हिस्सा है वो कौन सा रंग का होता है? नीला रंग का होता है, हरा रंग, लाल रंग या फिर नारंगी रंग। ठीक है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है, बहुत ही मजा हुआ और कह लीजिए शानदार प्रश्न है ये क्वेश्चन कि इंद्रधनुष के रंगों को तो हम लोग पढ़े ही हैं कि इसमें रंग का हिस्सा नहीं है, इंद्रधनुष का हिस्सा नहीं है रंग का, इंद्रधनुष के रंगों की संख्या, लेकिन बीच का रंग कौन सा होता है ये हमारा इस प्रश्न का कहना है। और इसका सही जवाब है हरा रंग। जो बीच में होता है वो हरा होता है। अगला प्रश्न कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सी कला चाक्षुष है? चाक्षुष कला की कैटेगरी में इनमें से कौन सी कला रखी गई है? चित्रकला, मूर्तिकला, वास्तुकला या यह सभी? चाक्षुष, सबसे पहले इस चीज का अगर आपको अर्थ समझ में आ गया कि ये इसका मतलब क्या होता है, मायने क्या होता है, चाक्षुष का मीनिंग क्या होता है, तो आप इस प्रश्न का उत्तर आसानी से दे लेंगे। चाक्षुष कला मतलब जो हम सही मायने में कहिए नेत्रीय कला। नेत्रीय कला मतलब आंखों से जो देख सके उस कला की बात कर रहा है। तो आप चित्रकला भी आंख से देखते हैं, मूर्तिकला भी देखते हैं और वास्तुकला भी, इसलिए ये इसका सही जवाब होगा यह सभी। समझ में आ गया? चाक्षुष का मतलब हुआ नेत्रीय कला, आंखों से देखने वाली कला। अगला प्रश्न, सोनी महिवाल नामक चित्र सबसे पहले किसने बनाया था? सोनी महिवाल इस चित्र को सबसे पहले बनाया था मोलाराम ने, भगवान ने, नैनसुख ने या परखू ने। तो चलिए आज की टेस्ट श्रृंखला में मुझे बताइए कितना किया आपने सही अपने कमेंट्स के द्वारा, और प्यारे से लाइक शेयर करते रहिएगा। जोड़िए दूसरे को भी, चाहे किसी भी राज्य से हो, कला का यही पैटर्न है, कोई दूसरा नहीं आएगा। तो सोनी महिवाल नामक चित्र सबसे पहले जिस कलाकार की देन है वो थे नैनसुख। अगला प्रश्न कह रहा है, महादेव की सभा, महादेव की सभा चित्र के चित्रकार हैं चित्तू शाह, नैनसुख, भगवान या हरिदास।
महादेव की सभा जो चित्र है उसका नाम है और इसके चित्रकार कौन है। ठीक है, तो मैंने क्या तय किया है, मैंने एफबी पे तय किया है टेस्ट में प्रश्नों की संख्या 20 जो कि डेली रहेगी, रात में 9 बजे लाइव सही रहेगा। वैसे चाहिए भी क्योंकि तुरंत 8 बजे का पढ़ के 9 बजे आप लाइव आएंगे तो अच्छा भी रहेगा और इससे ये रहेगा कि आप थोड़ा सा दोहरा भी लेंगे, ठीक है, पीछे की चीज़ों को। और इस प्रश्न का सही जवाब है चित्तू शाह के द्वारा बनाया हुआ है ये चित्र। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है, भारत में पाल शैली के सर्वाधिक चित्र कहाँ हैं? भारत में पाल शैली के सबसे अधिक जो चित्र मिले हैं हमें वो कहाँ मिले हैं? गुजरात में, कोलकाता में, इस समय कहाँ है, दिल्ली में या मुंबई में? इनमें से कौन सा वो शहर है, कौन सा वो जगह है जहाँ पे पाल शैली के सर्वाधिक चित्र मौजूद हैं, हैं देखने को मिलेंगे आपको? ये हमारा प्रश्न कह रहा है और इसका सही जवाब है कोलकाता में। कहाँ है? कोलकाता में। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है, चंबा से गुलेर आने वाला चित्रकार था, यानी चंबा शैली से गुलेर में आने वाला जो चित्रकार था, क्या वो नैनसुख था, सजनू थे, मानकू थे या निक्का थे? तो काफ़ी अच्छे प्रश्नों को अभी तक आपने फेस किया है इस वीडियो में और उम्मीद करता हूं कि कमेंट्स भी आपके पूरी तेज़ी के साथ आंसर के आ रहे होंगे मेरे इस वीडियो में। बहुत जल्द फाइनल सबमिट भी होगा, लेकिन उससे पहले इस प्रश्न का उत्तर पहले हम लोग देखते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। और इसका सही जवाब है निक्का। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है, स्त्रियों के मस्तिष्क पर चंदन का टीका किस शैली की विशेष पहचान है? स्त्रियों के मस्तक पर चंदन का टीका, मस्तक यहाँ जो दोनों आंखों के भौं के बीच में जो ललाट होता है, जहाँ पे आप लोग देखे हैं ब्राह्मण धर्म के लोग या फिर कोई भी पूजा पाठ वगैरह जब जाते हैं मंदिर पे तो उसी बीच में लगाया जाता है ना। वही कह रहा है कि स्त्रियों के मस्तिष्क पर जो चंदन का टीका है वो किस शैली की विशेष पहचान है? बीकानेर शैली की, कुल्लू शैली की, गढ़वाल शैली की या फिर मेवाड़ शैली की? तो चलिए मिस मत करिएगा, सुपर मैराथन की इन श्रृंखलाओं को। और जो हमारे नए सब्सक्राइबर हैं सबसे पहले उनका स्वागत है, और स्वागत के साथ यही कहूँगा कि मेरा जो प्लेलिस्ट है, प्लेलिस्ट में जाइएगा, वहाँ पे आपको 700 प्लस से अधिक वीडियो इस समय तक मौजूद हैं कला के। तो मैं चाहता हूँ कि पीछे से पढ़ते हुए आइए, क्योंकि जो टेस्ट होगी आपको कुछ ना कुछ उसमें से रिवीजन मिलता रहेगा, वही जांच होगी आपकी, और उसी से पता चलेगा कि आपने क्या खोया है और अभी तक पढ़ाई में क्या पाया है। और इस प्रश्न का सही जवाब है गढ़वाल शैली। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है classical Indian sculpture, classical Indian sculpture इस पुस्तक को किसने लिखा है? स्कल्पचर, क्लासिकल इंडियन स्कल्पचर की पुस्तक के राइटर कौन है? विवान सुंदरम, चिंतामणिकर, सरवरी राय चौधरी या देवी प्रसाद राय चौधरी। ठीक है, तो चलिए हमारे मित्रों, लाइक का सिलसिला और शेयर का सिलसिला वीडियो को देखकर जारी रहना चाहिए, क्योंकि यही चीज़ हमें हिम्मत देती है और यही चीज़ हमें उस प्लेटफॉर्म तक लेने के लिए हिम्मत दी है कि मैं फेसबुक पे भी लाइव आपके लिए कुछ अच्छा करूं। तो क्लासिकल इंडियन स्कल्पचर पुस्तक के राइटर हैं आपके चिंतामणिकर, चिंतामणिकर साहब, जो एक मूर्तिकार के रूप में प्रसिद्धि हासिल किए। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है शंखो चौधरी की मूर्ति सेल किस माध्यम में बनाई गई है? <clears throat> यानी मूर्तिकार है शंखो चौधरी, मूर्ति का नाम है सेल, और इस मूर्ति को किस माध्यम में बनाया गया है, ये हमारा प्रश्न है। तो एक तो हमारे प्रश्न में ही कुछ प्रश्न आपको मिल गए कि सेल नामक मूर्ति, सेल जो है एक मूर्ति है और इसको बनाने वाले मूर्तिकार हैं मूर्तिकार शंखो चौधरी। और एक प्रश्न आपके सामने ही है कि कौन से माध्यम में इसको तराशा गया है? क्या सेल को संगमरमर में तराशा गया है, लकड़ी में, प्रस्तर में या धातु पत्र में? कौन से माध्यम में तराशा गया है? ठीक है, यह है हमारा प्रश्न इस समय जो आपके वीडियो पे है। और अब से थोड़ी देर बाद आपका अभी फाइनल सबमिट होगा, और फाइनल होने से पहले मैं चाहूँगा कि आप अपना बेस्ट बताएं कमेंट्स करके कि सर आज के इस वीडियो में मेरा इतना सही हुआ। और इस प्रश्न का सही जवाब है आपका संगमरमर में बनाया है शंखो चौधरी ने सेल नामक मूर्ति को।
अगला प्रश्न हमारा कह रहा है, कागज पर जल रंग चित्र मिसिंग नोट के चित्रकार हैं, यानी चित्र का नाम है मिसिंग नोट। बना है ये चित्र कागज पर जल रंग माध्यम में और चित्र का नाम है मिसिंग नोट। क्या इसको नंदलाल बोस ने बनाया, प्राणनाथ मांगो ने बनाया, यामिनी रंजन राय ने बनाया या अनुपम सूद ने बनाया? किस कलाकार ने बनाया मिसिंग नोट नामक चित्र कागज पर जल रंग माध्यम? तो चलिए, होने जा रहा है फाइनल सबमिट इस मैराथन का, और हम चाहते हैं कि आज की टेस्ट बेस्ट हो आपकी। और हमारा इस प्रश्न का सही जवाब है अनुपम सूद के द्वारा बनाया हुआ है मिसिंग नोट कागज पर जल रंग माध्यम। और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न, मैंने पहले कहा फाइनल सबमिट होने जा रहा है, लास्ट प्रश्न आपसे पूछ रहा है इस वीडियो का लास्ट प्रश्न क्वेश्चन, गुलाम मोहम्मद शेख ने मेघदूत को किस माध्यम में बनाया? कल मैंने एक प्रश्न पढ़ाया था मेघदूत, और उसको वास चित्र पूछा था कि वास माध्यम में किसने बनाया था, कल जो प्रश्न था। लेकिन आज जो है मेघदूत जो है उसको गुलाम मोहम्मद शेख ने भी बनाया है, शैलेंद्रनाथ डे ने भी बनाया है, रामगोपाल विजयवर्गीय ने भी बनाया है, हरिहर लाल मेहर ने भी बनाया है और गुलाम मोहम्मद शेख ने जो आपके सामने है मेघदूत बनाया है। लेकिन यहाँ सवाल यह है कौन से माध्यम का इस्तेमाल किया मेघदूत को बनाने ने गुलाम मोहम्मद शेख साहब ने? वाश माध्यम, एचिंग माध्यम, तेल माध्यम या टेम्परा माध्यम? यह है आपका इस वीडियो का आखिरी प्रश्न, जिसके कमेंट्स के बाद आप फाइनल सबमिट करेंगे अपने टेस्ट को, साबित करेंगे आज का बेस्ट, और जुड़ेंगे फेसबुक पेज से, जहां हम पाँच तारीख को लाइव आ रहे हैं रात में नौ बजे बीस प्रश्नों की श्रृंखला के साथ, जिसमें आपसे टेस्ट लिया जाएगा। तो मैंने क्या बताया, गुलाम मोहम्मद शेख साहब ने ये बनाया मेघदूत एक, हरिहर लाल मेढ़ ने बनाया, रामगोपाल विजयवर्गीय ने बनाया, शैलेंद्र नाथ डे ने बनाया। तो उन तीनों ने जो चित्र श्रृंखला बनाई है उसका माध्यम क्या था? एक तो मैंने बताया था कल, बाकी दो लोगों का माध्यम क्या है बताइएगा इनके अलावा। और इन्होंने जिस माध्यम में बनाया है वो था आपका तेल माध्यम। अब देखिए मैं क्यों इस तरह के प्रश्न डिस्कस कर रहा हूँ। आपके दिमाग में हमेशा रहना चाहिए कि मेघदूत को इतने लोगों ने बनाया, तो आप अपने दिमाग में एक तरीका से खाका तैयार कर सकते हैं या फिर नोट्स भी बना सकते हैं कि हमने लिख दिया अपना नोट्स में मेघदूत और ऐसे लिख के ऐसे ऐसे वार कर दिया और सभी राइटरों का नाम लिख के और उनके सामने लिख दिया वाश में, वास में, इसमें, इसमें, तेल में, इसमें। इससे क्या होगा, और कहीं रख लिया सामने, इससे क्या होगा कि आपको समझ में आएगा कि हमने जो है ये ये माध्यम में बनाया है। तो चलिए मित्रों, उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो पसंद आएगी और आज के प्रश्न भी हमारे बताए गए प्रश्न आए पसंद आएंगे तो लाइक शेयर और प्यारा सा कमेंट्स कर दीजिएगा। और आज के लिए दीजिए आप, कल मिलते हैं फिर से सैटरडे नाइट में बेहतरीन प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए इजाज़त, नमस्कार, गुड नाइट, शुभ रात्रि।